नमस्कार दोस्तों, आप सबका Veda classes में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं sahitya akademi puraskar 2023 के बारे में। sahitya akademi puraskar 2023 की घोषणा हो चुकी है और इनको मार्च 2024 में नई दिल्ली में sahitya akademi भवन में दिया जाएगा। तो इस सेशन में हम जानने वाले हैं कि जो sahitya akademi puraskar हैं वह कब शुरू हुआ था, इसमें कितना शुरुआती राशि थी या अभी वर्तमान में कितना राशि विजेताओं को दी जा रही है, और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अभी 2023 के लिए कौन-कौन से व्यक्तियों ने किस भाषा में और अपनी किस रचना के लिए यह पुरस्कार जीता है। और इससे आपके एक नंबर सभी आगामी परीक्षाओं में कंफर्म हो जाएंगे। और यह sahitya akademi puraskar, इस तरह के जितने भी पुरस्कार हैं, जैसे कि अभी National Sports Award भी आया था, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन पर मिल जाएगा, तो आप इस वीडियो को ख़त्म करने के बाद उसे भी देख सकते हैं। और जिस तरह कि ये जो है 2023 का है, तो ये जब तक अगला पुरस्कार नहीं घोषित हो जाता, यानी कि 2024 का नहीं घोषित हो जाता है, लगभग नवंबर दिसंबर 2024 तक ये पुरस्कार पूछे जाएंगे। ठीक है, तो इसलिए आपका यह एक नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। चलिए देखते हैं क्या है, किस तरह के शुरुआत करते हैं। तो इंट्रोडक्शन सबसे पहले हम देखते हैं जो sahitya akademi puraskar का। तो sahitya akademi puraskar भारत में एक साहित्यिक सम्मान है, यानी कि यह लिटरेचर ऑनर है, यह लिटरेचर में दिया जाता है, साहित्यिक सम्मान है। और यह जो सम्मान है यह sahitya akademi के द्वारा, sahitya akademi के द्वारा भारत की जनता को या भारत के जो रचनाकार हैं उनको मान्यता प्रदत्त भाषाओं में से दिया जाता है। ठीक है, और यह जो भारतीय, यह जो sahitya akademi puraskar है कुल 24 भारतीय भाषाओं में दिया जाता है, लेकिन भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में 22 भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया है। उन सभी 8वीं अनुसूची में शामिल सभी भारतीय भाषाओं को अलावा यह राजस्थानी और अंग्रेजी भाषा में भी यह दिया जाता है, यानी कि कुल 24 भाषाओं में sahitya akademi puraskar दिया जाता है। और sahitya akademi puraskar की स्थापना उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुई थी। 1954 में sahitya akademi puraskar की स्थापना की गई थी और पहली बार ये जो पुरस्कार है ये 1955 में या 1955 में यह पुरस्कार दिए गए थे। ठीक है, तो यदि हम पुरस्कार राशि की बात करें तो शुरुआत में यह पुरस्कार राशि पाँच हज़ार रुपये थी, यानी कि जब इसकी स्थापना की गई थी तो यह शुरुआती राशि पाँच हज़ार रुपये थी और अभी वर्तमान में एक लाख रुपए इसकी पुरस्कार राशि कर दी गई है, जो कि क्रमशः बढ़, बढ़ रही थी, यानी कि शुरुआती में पाँच हज़ार रुपये थी, फिर उन्नीस सौ तिरासी में इसे बढ़ाकर दस हज़ार रुपये किया गया, उन्नीस सौ अट्ठासी में पच्चीस हज़ार रुपये, दो हज़ार एक से चालीस हज़ार रुपये, दो हज़ार तीन से पचास हज़ार रुपये और दो हज़ार नौ से लगातार अब एक लाख रुपये इसकी इनामी राशि रखी गई है। तो यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है कि sahitya akademi puraskar में पुरस्कार राशि कितनी दी जाती है, तो एक लाख रुपए यहाँ पर पुरस्कार राशि दी जाती है।
यदि इस साल के हम साहित्य सम्मान की बात करें तो इस साल नौ पुस्तकों को, जिसमें कि कविता की नौ पुस्तकें हैं, कविता की नौ पुस्तकों को, छह उपन्यास, पांच लघु कथाएं, तीन निबंध और एक साहित्यिक अध्ययन में पुरस्कार दिए गए हैं। यानी कि टोटल कितने हो जाते हैं, लगभग 24 भाषाओं में 24 पुरस्कार यहाँ पर दिए गए हैं। उसके बाद और ये जो पुरस्कार हैं तो 12 मार्च 2024 को नई दिल्ली में दिया जाएगा। तो इसमें, इसमें हम देखते हैं कि किस चीज़ के लिए या किस भाषा में कौन-कौन से पुरस्कार विजेता हैं। तो यदि हम सबसे पहले कविता में देखें तो कविता में जो पहले पुरस्कार विजेता हैं वह विजय वर्मा हैं और इन्हें डोगरी भाषा के लिए पुरस्कार दिया गया है। दूसरे हैं विनोद जोशी, जिन्हें गुजराती के लिए, गुजराती भाषा के लिए दिया गया है। मंसूर बनिहाली, इन्हें कश्मीरी भाषा के लिए दिया गया है। सोरो खैबम गंभिनी, इन्हें मणिपुर भाषा के लिए दिया गया है। आशुतोष परिदा, इन्हें उड़िया भाषा के लिए दिया गया है। स्वर्णजीत सावी, जिन्हें पंजाबी भाषा के लिए दिया गया है। गजय सिंह राजपुरोहित, जिन्हें राजस्थानी भाषा के लिए दिया गया है। अरुण रंजन मिश्रा, इन्हें संस्कृत के लिए और विनोद आसुदानी को सिंधी भाषा के लिए कविता में यह पुरस्कार दिया गया है। यदि उपन्यास की बात करें तो उपन्यास में स्वप्नमय चक्रवर्ती को बंगाली भाषा के लिए, नीलम सरन गौड़ को अंग्रेजी भाषा के लिए दिया गया है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हिंदी और अंग्रेजी का इस बार बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नीलम, नीलम सरन गौर यह इलाहाबाद विश्वविद्यालय में अंग्रेजी के प्रोफेसर रही हैं, तो नीलम सरन गौर को अंग्रेजी भाषा का पुरस्कार दिया गया है और संजीव जी को हिंदी के लिए दिया गया है। कृष्णन खोत को मराठी के लिए, राजशेखरन को देवी भारती तमिल के लिए और सादिका नवाब को उर्दू के लिए यह सम्मान दिया गया है। लघु कथाओं की बात करें तो लघु कथाओं में प्रणव ज्योति डेका को असमिया के लिए, नंदेश्वर दैमारी को बोडो भाषा के लिए, प्रकाश एस परियंकर को कोंकणी भाषा के लिए, तारा सिंह बास्की को तरिया चंद बास्की के लिए और टी पतंजलि को तेलुगु भाषा में यह सम्मान दिया गया है। निबंध में देखें तो निबंध में लक्ष्मीशा टोलपड़ी को कन्नड़ भाषा के लिए, बासुकीनाथ झा काफ़ी इंपॉर्टेंट है यह निबंध के लिए, बासुकीनाथ झा को मैथिली भाषा के लिए दिया गया है। तो इसमें से तीन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला नीलम सरन गौड़, जिन्हें अंग्रेजी भाषा के लिए दिया गया है, संजीव को हिंदी भाषा के लिए दिया गया है और बासुकीनाथ झा को मैथिली भाषा के लिए दिया गया है। और जुधावीर राणा को नेपाली भाषा के लिए, साहित्यिक अध्ययन में ई वी रामाकृष्णन को मलयालम भाषा के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। तो यहाँ पर जो हमारे कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कार हैं उसमें देखते हैं कि किस रचना के लिए इन पुरस्कारों को दिया गया है। जैसे कि यहाँ पर हमारे मुख्य हैं हिंदी के, अंग्रेजी के और बासुकीनाथ झा जो मैथिली के हैं, ये तीन सबसे इम्पोर्टेंट हैं। तो इनको यहाँ पर मैंने नोट डाउन नहीं किया है, लेकिन आप लोग यदि चाहें तो इसको नोट डाउन कर सकते हैं। जैसे कि हम अंग्रेजी की बात करें, नीलम शरण गौर को अंग्रेजी के लिए 2023 का साहित्य पुरस्कार मिला है। तो इनको जो मिला है वह है रेक्यूम इन रागा जानकी। इसको आप लिख सकते हैं requiem in Raga Janaki, requiem in Raga Janaki. इस इनको उपन्यास के लिए इनको यह दिया गया है, रेक्यूम इन रागा जानकी, यह नीलम शरण गौर जी के लिए दिया गया है। दूसरा हम बात करते हैं संजीव जी को हिंदी के लिए। संजीव जी को जो हिंदी के लिए दिया गया है वह उनकी कवि या उनके उपन्यास मुझे पहचानो के लिए दिया गया है। किसके लिए? मुझे पहचानो के लिए, मुझे पहचानो के लिए, ठीक है। ये दूसरा हुआ, हिंदी के लिए हो गया आपका, अंग्रेजी के लिए हो गया, मुझे पहचानो के लिए यह हो गया। और जो बद्री बासुकीनाथ झा जी को मैथिली के लिए दिया गया है, इनके लिए यह इनका निबंध बोध संकेतन, यह इनका निबंध बोध संकेतन के लिए यह इनको पुरस्कार दिया गया है। तो तीन आपके बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, इनको आपको निश्चित रूप से याद रखना चाहिए। यदि इसमें से यदि हम एक और बात करें राजस्थानी के लिए, जो कि राजस्थानी में गजेंद्र सिंह राजपुरोहित जी को दिया गया है, वह पलकती प्रीत है। पलकती प्रीत, पलकती प्रीत यह राजस्थानी के लिए दिया गया है। अगला है संस्कृत का अरुण रंजन मिश्र जी को, तो जो संस्कृत का अरुण रंजन मिश्र जी को दिया गया है वह शून्य मेघगानम, शून्य मेघ गानम, मेघ गानम इसके लिए दिया गया है संस्कृत का, ठीक है। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट थे जिसमें कि आपको सारे के सारे आ जाएंगे। यदि आपसे एक और प्रश्न पूछे कि जो पहला साहित्य पुरस्कार था, फर्स्ट साहित्य पुरस्कार हिंदी के लिए बहुत बार पूछा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है पहला साहित्य पुरस्कार हिंदी के लिए। तो जो पहला साहित्य पुरस्कार हिंदी के लिए है यह हिम तरंगिणी, हिम तरंगिणी के लिए यह पहला साहित्य पुरस्कार दिया गया था। किसके लिए? हिम तरंगिणी के लिए पहला साहित्य पुरस्कार दिया गया था। और यह जो हिम तरंगिणी है यह माखनलाल चतुर्वेदी जी की रचना है, ठीक है। जो हिम तरंगिणी है माखनलाल चतुर्वेदी जी की रचना है। तो इससे आगे एक भी प्रश्न आपका sahitya akademi puraskar से पूरे साल भर के लिए नहीं जाएगा। यानी कि आपने जो इसमें 9-10 मिनट दिए हैं उसमें से आपका 1 से 2 नंबर पूरे साल के लिए आपका पूरा पक्का हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।